हेलो दोस्तों, welcome back to Insta master class series. दोस्तों आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक इंडिकेटर के बारे में जिसका नाम है parabolic S A R, parabolic SAR indicator. ये एक एडवांस्ड इंडिकेटर है, काफ़ी ट्रेडर्स इस इंडिकेटर को यूज़ करते हैं। ये जो इंडिकेटर है ये स्टॉप एंड रिवर्सल कंसेप्ट पे काम करता है, काफ़ी अच्छी इसकी एक्यूरेसी है। आज इस इंडिकेटर को एंड टू एंड समझने की कोशिश करेंगे। इस इंडिकेटर के साथ दूसरे इंडिकेटर को ज्वाइन करके एक बढ़िया ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आपके साथ डिस्कस करूंगा, जिसको आप ऑप्शन सेलिंग या ऑप्शन बाइंग या ऑप्शन स्कैल्पिंग में बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हैं। पाँच मिनट टाइम फ्रेम, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम या एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिए। चलिए डिस्कस करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले देखिए, जैसे यहाँ पे आप बैंक निफ्टी का फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट देख पा रहे हो, तो सबसे पहले आपके यहाँ पे इंडिकेटर बटन पे क्लिक करना है। इंडिकेटर बटन पे क्लिक करके यहाँ पे टाइप करेंगे, इस इंडिकेटर को प्लॉट करेंगे, इसका नाम है parabolic S A R, parabolic SAR indicator. इस इंडिकेटर को यहाँ से इस तरीके से हमने प्लॉट कर लिया। इसकी आप सेटिंग्स देख सकते हैं। ये जो इंडिकेटर है काफ़ी एडवांस कैलकुलेशन को यूज़ करता है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो इसका कैलकुलेशन मेथड, आप इसको डिटेल में समझ सकते हो बाद में बैठ के। बट अभी स्ट्रेटजी के लिए हम खाली इतना समझ लेते हैं कि ये इनपुट्स होते हैं इसमें, और यहाँ पे इस तरीके से प्लॉटिंग होती है। डॉट्स को थोड़ा हम और ज़्यादा बोल्ड कर देते हैं, थोड़ा विजिबिलिटी हमारे लिए बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हमने ओके करके इस तरीके इंडिकेटर को यहाँ पे प्लॉट कर दिया है। सो इस इंडिकेटर को प्लॉट करना आप सीख चुके हो। अब इसको यूज़ कैसे करना है? यूज जैसे ही यहाँ पे देखिए प्राइस अगर Parabolic SAR के नीचे है तो ये एक डाउन ट्रेंड में है। प्राइस प्राइस Parabolic SAR के नीचे है, यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड है। Parabolic SAR के ऊपर प्राइस आया है तो यहाँ पे अप ट्रेंड हो गया। और जैसे ही ये सार कन्वर्जन होता है, जैसे कि अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट होता है, तो यहाँ पे आपको एंट्री एग्जिट्स की तरह इसको यूज़ किया जा सकता है। बट ये तरीका जो है इसको खाली इस इंडिकेटर को यूज़ करके बाय और सेल करना बड़ा ही कंफ्यूजन हो सकता है। इसमें बार बार आपके स्टॉप लॉसेस भी हिट हो सकते हैं। आप बार बार एंट्री लेंगे। जैसे इन पॉइंट पे देखो, यहाँ पे एक कैंडल में पॉजिटिव हुआ, फिर नेगेटिव हुआ, फिर पॉजिटिव हुआ, फिर नेगेटिव हुआ। यहाँ पे कई बार आपके स्टॉप लॉसेस कटेंगे तब जाके एक अच्छा ट्रेंड मिलेगा। सो इस इंडिकेटर के साथ हमको दूसरे इंडिकेटर को भी यूज करना चाहिए ताकि इसकी एक्यूरेसी और ज़्यादा बढ़ जाए। सो ये जो इंडिकेटर है दोस्तों, ये एंट्री एग्जिट बताने में तो अच्छे से काम कर रहा है। आप देख पा रहे हो जब जब यहाँ पे डाउन ट्रेंड में हो रहा है एक बढ़िया ट्रेंड आपको मिल रहा है। बट हमको खाली ये जो बीच में जो क्लस्टर है इस जोन को बस अवॉइड करना है। तो कैसे करें, तो उसके लिए आप सभी जानते हो कि कोई भी स्ट्रेटजी हो उसका सबसे इंपॉर्टेंट एक पिलर होता है कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। तो अगर ट्रेंड के फेवर में अगर आप काम करेंगे तो ये जो बीच बीच में जो फॉल्स सिग्नल्स मिलते हैं इनसे आप आराम से बच जाएंगे अगर आप ट्रेंड को साथ में लेके चलते हैं। तो यहाँ पे हम ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के लिए मूविंग एवरेज का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे मूविंग एवरेज और मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल टाइप करेंगे, और यहाँ पे हम जो मूविंग एवरेज है इसको हम इनपुट्स में 200 डाल देंगे। तो 200 मूविंग एवरेज हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और इसको हम जो है थोड़ा बोल्ड कर देते हैं ताकि हमको विजिबिलिटी क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे हमने मूविंग एवरेज प्लॉट कर दिया है। तो ये मूविंग एवरेज क्या बता रहा है, ये बेसिकली ब्रॉडर ट्रेंड आपको बताएगा कि भाई आप इस आप मूविंग एवरेज की जगह आप सुपर ट्रेंड भी यूज़ कर सकते हो, आप कोई भी अदर इंडिकेटर यूज़ कर सकते हो जिससे आपको ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में हेल्प हो। तो यहाँ पे मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस है तो डाउन ट्रेंड है, मूविंग एवरेज के ऊपर प्राइस है तो ये अप ट्रेंड है। यहाँ पे हमारी एक बात क्लियर हो गई है, ट्रेंड क्लियर हो गया है, आपको एस भी हेल्प कर रहा है। अब एक एंट्री के लिए, एक प्रॉपर एंट्री के लिए एक और सिग्नल मिल जाए तो मजा आ जाए। तो यहाँ पे हम इंडिकेटर्स पे जाके दो मूविंग एवरेज और लगाएंगे। तो यहाँ पे हम बेसिकली एक और दो, यहाँ पे दो बार मूविंग एवरेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक लगाएंगे हम नाइन ई एम ए जो कि लगा हुआ है और एक हम लगाएंगे ट्वेंटी वन ई एम ए। ये जो मूविंग एवरेजेस हैं ये आपको बेसिकली क्रॉसओवर्स आइडेंटिफाई करने में मदद करेंगे, जिसके आपको एक सिग्नल मिल जाएगा, एंट्री सिग्नल मिलेगा। तो यहाँ पे हमने एक इंडिकेटर को बोल्ड कर लिया है। इस तरीके से दोस्तों अब हमारा सेटअप पूरी तरह से रेडी हो चुका है। Parabolic SAR ने बोला है कि प्राइस अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड में आ गया है, तो ठीक है। सबसे पहले अगर डाउन ट्रेंड में आ रहा है तो सबसे पहले डाउन में एंट्री लेना है, तो सबसे पहले देखो कि ट्रेंड ओवरऑल ब्रॉडर ट्रेंड कहाँ है। तो ब्रॉडर ट्रेंड बताया 200 मूविंग एवरेज ने कि भाई यहाँ पे प्राइस जो है 200 मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। ये देखिए इस कैंडल ने 200 मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग भी दे दी है। यहाँ पे मूविंग एवरेज क्रॉसओवर भी आपका हो गया है। यहाँ पे 9 EMA ने 21 EMA को ऊपर से नीचे क्रॉस कर दिया है। तो यहाँ पे इस कैंडल के नीचे आपकी एक बहुत ही बढ़िया एंट्री हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से आपने फिल्टर करके ट्रेड को निकाल लिया है। वैसे अगर हम और दूसरा एग्जाम्पल देखने की कोशिश करें तो देखिए यहाँ पे जो है क्रॉसओवर हुआ है, यहाँ पे 9 EMA ने 21 EMA को यहाँ से नीचे से क्रॉस किया है। Parabolic SAR वैल्यू भी बुलिश है बट डाउन ट्रेंड में है, तो यहाँ पे हमारी एंट्री नहीं बनती है। बट यहाँ पे देखिए नीचे की साइड में क्रॉसओवर हो गया है, 9 EMA ने 21 EMA को ऊपर से नीचे क्रॉस कर दिया है, यहाँ पे क्रॉस हो गया है। पैराबोलिक वैल्यू भी अब प्राइस भी पैराबोलिक के नीचे है और डाउन ट्रेंड में प्राइस है, मूविंग एवरेज के भी नीचे है। तो यहाँ पे एक इस कैंडल के बाद यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया आपको एक एंट्री मिल जाती है। तो ये पूरा आप ये ट्रेड राइड कर सकते हैं। इस कैंडल के हाई के पास आप स्टॉप लगाएंगे, वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो वाला एक बहुत ही प्रॉपर ट्रेड आपको यहाँ पे देखने को मिला है। तो यहाँ पे एक और क्रॉसओवर हुआ है बट डाउन ट्रेंड में है, तो यहाँ पे एंट्री नहीं बनती है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी क्रॉसओवर हुआ है बट डाउन ट्रेंड में यहाँ पे भी एंट्री नहीं बनती है। अब थोड़ा आगे बढ़ने के बाद इस पॉइंट पर हमको एंट्री मिल रही है दोस्तों। यहाँ पे देखिए नाइन ई एम ए ने ट्वेंटी वन ई एम ए को नीचे से क्रॉस किया है, 200 EMA के ऊपर प्राइस है, Parabolic SAR वैल्यू भी देखिए यहाँ पे आपका प्राइस Parabolic SAR के ऊपर है। तो इस कैंडल पे आपको एक बहुत ही बढ़िया एक एंट्री सिग्नल मिला है। यहाँ पे इस कैंडल का लो रहेगा आपका स्टॉप लॉस और यहाँ पे देखिए वन इस टू टू का एक ज़्यादा वाला एक ट्रेड यहाँ पे आपको मिल गया है। ट्रेड्स देखिए बहुत कम मिलेंगे इसमें, ऐसा नहीं कि आपको हर पॉइंट पर ट्रेड्स मिलेंगे। हम 5 मिनट टाइम फ्रेम देख रहे हैं तो थोड़े कम देखने को मिला, 1 मिनट देखेंगे तो थोड़े ज़्यादा ट्रेड्स देखने को मिलेंगे, 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो हो सकता है हफ्ते में 2-3 ट्रेड आपको ऐसे मिले। ट्रेड्स बहुत ही कम मिलेंगे, तभी मिलेंगे जब आपको एक सटीक मार्केट दिखेगा, मार्केट जब ट्रेंडिंग रहेगा, आपके डायरेक्शन में रहेगा और प्रॉपर एंट्री एग्जिट सिग्नल मिलेगा, तभी आपको ट्रेड्स देखने को मिलेंगे। इस स्ट्रेटजी को आप डेफिनेटली बैक टेस्ट करके भी देख सकते हैं, पास डेटा आप बैक टेस्ट करके देखिए किस तरीके से इसका परफॉर्मेंस है। आई होप Parabolic SAR के साथ ये इंडिकेटर्स को मिला के स्ट्रेटजी आपको बेनिफिशियल रहेगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है please hit the like button, channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.